राश्टी अल्व संख्यक आयो National Commission for Minorities और मैं आप लोगों से हमें सक्काय भी रहा हूँ कि अगर आप लोग किसी एक्जाम की तैयारी करें तो इस तरह कि संस्थान वो चाहे आपके राश्टी इस्तर के हो या अंतराश्टी इस्तर की संगठनों इनके बारे में आप लोगों को अपने पास एक सामान जानकारी हर हाल में रखना है क्योंकि आपके एक्जाम में हर साल इस तरह के संस्थानों से questions पूछे जा रहे हैं फिर चाहे आप लोग civil service यानि कि UPSC IES की तैयारी कर रहे हो या फिर आप लोग state PCS की तैयारी कर रहे हो या फिर आप देखते हैं कि जो one day exam होती रहते हैं तमाम उनकी तैयारी कर रहे हो और एक काम और किया करिएगा आप लोग जिस भी एक्जाम की तैयारी कर रहे हैं उसके कम से कम 4-5 साल पुरानी questions पेपर उठा के देखा करिएगा उन्हें समझा करिएगा और तब आप लोगों को देखने को मिलेगा कि कहां से किस तरह के questions पूछे जा रहे हैं आपके एक्जाम में तो चलिए हम लोग अल्व संक्यक आयुक के बारे में बिस्तार से चर्चा कर लेते हैं और इतना कहा जा सकता है कि इस किलास को देखने के अगर आपकी राष्टी अल्व संक्यक आयुक से questions आपकी एक्जाम में आ रहे हैं तो उसके answer आप लोग उसके जबाव बहुत ही आसान तरीके से देने की स्तिति में पहुँच जाएंगे और इससे पहले भी हम लोग बहुत सारी संगठनों के बारे में बात कर चुके हैं त तो अल्व संख्यक संस्कित के दो सब्दों से बना हुआ है अल्व यानि की थोड़ा या फिर कम और संख्या का मतलब होता है सामासीक सब्द क्या होता है अर्थ होता है संख्या और दूसरे समू की तुला में कम संख्या में होना धार में कल संख्यक आप लोग देखते रहत तो यह आप लोग ज़रूर याद रखेगा ऐसा समधा जिसकी सामाजिक आर्थिक और राजनेतिक रूप से कोई प्रभाव ना हो जिसकी आवादी नगन हो उसे अलसंक्यक कहा जाता है और अंतराश्टी कानून के तहत अलसंक्यक ऐसे समूह हैं जिनके पास बिसेष्ट और इ 1978 में तो वर्स 1978 में आप देखेगी ग्रह मंतराले द्वारा पारित एक संकल्प में अलसंक्यक आयोग की स्थाफना की परीकल्पना की गई थी कव 1978 में फिर आप देखते हैं कि 1984 आता है और 1984 में अलसंक्यक आयोग को ग्रह मंतराले से अलक कर दिया गया और इसे नव निर्मि में भासाई अलसंक्यकों को आयोग की अधिकार छेत से बाहर कर दिया फिर आप देखते हैं कि 1992 आता है और 1992 में राष्टी अलसंक्यक आयोग अधिनियम के साथ ही अलसंक्यक आयोग एक साम्विधिक यानि की बैधानिक निकाय बना दिया गया और देखे साम्विधिक या सम्विधान के किसी अनुचेत की तहई, उसकी अगर स्थापना की बात की जा रही तो वो क्या है? आपका सम्मिधान एक संस्ता है, सम्मिधान एक आयो गए. जिससे आप देखी पिछली क्लास में आप लोगों ने देखा होगा, हम लोगों ने पिछरा वर्ग आयोग के बारे और आप देखते हैं कि इसका नाम बदल कर राष्टी अल्व संख्यक आयोग कर दिया गया था और वर्स 1993 में पहले बैदानिक राष्टी आयोग का गठन किया गया और पांच धार्मिक संब्दायों जिसमें आप देखें मुसलिम, इसाई, सिख बौध और पारसी को अल्व सं संख्यक संब्दाय की रोम में अधी सूचित किया गया था तो आभी वर्तमार में आप देखें मुसलिम सामिल हो गए, इसाई सामिल हो गए, सिख सामिल हो गए, बौध पारसी और जैन धरम हो गया ठीक है और देखें अल्व संख्यक आयोग की बारे में अगर आप से डारे है इसकी किसकी, इसकी सरचना की, इसमें कौन-कौन सामिल रहता है, तो इसमें आप देखेंगे कि राष्टिये अल्व संख्यक आयोग में एक अध्यक्ष होता है, एक उपाध्यक्ष होता है और पांस सदस होते हैं, और इन सभी का चैन अल्व संख्यक समधायोग में से ही क होना चाहिए इनका चैन के अंदर सरकादवारा नामित कीए कि जाने वाले इन व्यक्तियों को योग चमतावान और सत्यनिर्टा होना चाहिए ये योग गिता आप लोग कह सकते हैं और इनके कारकाल की अगर हम लोग बात करें क्योंकि आप सभी जानते हैं कि जब किसी आयोग की स्थापना की जाती है तो उसका कोई काम तो रहता ना किसी काम के उद्धिस के सही तो उसकी स्थापना की जाती है तो इसका काम कारह संग और राज्यों के तहट अल्व संख्यकों के विकास की परगति का मूले अंकन करना समिधान और संग तथा राज्जों की कानूनों में अल्व संख्यकों को पिदान की गई सुरक्षा उपायों की निगरानी करना अल्व संख्यक समदाई की हितों की सुरक्षा के लिए नीतियों के प्रभावी कयान बन ही तो आवस्तिक सिफारिसें करना अल्व संख्यकों को उनके अधिकारों रक्षोपायों से बंचित करने से संबंदित बेनिर्देश्ट सिकायतों की जाच परताल करना अल्व संख्यकों के विरुद किसी भी पिकार के विभेत के कारण उत्पन होने वाली समस्याओं का अध्यान करवाना और इन समस्याओं को दोर करने के लिए सिफारिश करना और अल्ग संक्यकों के समाजीक सार्थिक और सैख्षिक बिकास से सम्मंधित विशों का अध्यान, अनुसंधान और विसलेशन करना इसका काम है केंद तथा राज्ज सरकारों को किसी भी अलफ संख्यक समदाय से संबंधित उपायों को अपनाने कस्जाओ देना केंद और राज सरकारों को अलफ संख्यकों से संबंधित किसी भी किसी विशाय पर विश्ष्टा तया कटनाईयों पर नियत कालिक अथ्वा विश्ष्ष्ट रिपोर्ट पिदान करना कोई अन्विसे जो केंद सरकाद वारा उसे निर्दित किया जाए उस पर काम करना यह सोनिशित करना कि पिधान मंतरी का 15 सूत्री कारिकरम लागू है और अल्व संख्यक समदायों के लिए यह कारिकरम बास्तों में काम करा है अगर आप से पूछे कि पिधान मंतरी का 15 सूत्री कारिकरम किसे समदित है अल्व संख्यक समदायों से समदित है अब आप देखेंगे कि विस अल्व संख्यक अधिकार दिवस इसके बारे में भी जान लीजे आप लोग पितेग बर्स यानि की हल साल 18 दिसंबर को राष्टिय अल्व संख्यक आयोग द्वारा विस अल्व संख्यक अधिकार दिवस का आयोजन किया जाता है और 18 दिसंबर 1992 को सयुक्त राष्ट ने धार्मिक या भासाई राष्टी है अत्वा जाती अल्व संख्यकों से संबंधित ब्यक्ति के अधिकारों का वक्तब को अपनाया था और सयुक्त राष्ट की अगर हम लोग बात करें तो United Nations की बात हो रही है और आप देखें इसकी इस्तापना 24 अक्टोबर 1945 में हुई थी New York USA में इसका Headquarter आपको देखने को मिलेगा अगर हम लोग अल्व संख्यकों से संबंधित बैदानिक और कानूनी प्रावधान अगर देखें तो इसमें आप देखें राष्टी अल्व संख्यक आयो अधिनियम अल्व संख्यकों को कैंद सरकाद वारा अधिस उचित एक समदाई की रूमें परिवासित करता है और भारा सरकाद वारा देश में 6 धर्मों, मुसलिम इसाई सिक्खे बौध और पालसी और जैन धर्म को धार्मिक अल्व संख्यक गोसित किया गया है भारती समिधान में अल्व संख्यक सब्द को परिवासित किया गया है बिलकुल नहीं किया गया, हाला कि समिधान धार्मिक और भासाई अल्पसेंखकों को मानता जरूर देता है, अगर आप लोग समिधान के भात 3 को पड़ें, अनुचेत 15-16 को पड़ें, तो ये अनुचेत धारम जाती लिंग या फिर जनम स्थान की अधार पर नागरेकों के सा जाती लिंग या फिर जनम स्थान की अधार पर किसी भी पिकार का भेदभाव ना करने की बात करता है, फिर अनुचेत अगर 25-1 को पड़ें, 26 को पड़ें और 28 को पड़ें, तो ये यह लोगों को अन्ताकरण की सुतनत रूप से धरम का प्रिचार, अभ्यास, प्रिचार क करने क्या अधिकार प्रिदान करता है, संबंदीत अनुचेदों में पितेक धार्मिक संपदा या बर्ग को धार्मिक और धार्मात उद्देशों, उद्देशों ही तो धार्मिक संस्थानों को इस्थावित करने का अधिकार, तथा अपने स्वयम की धार्मिक मामलों का प् यह अनुचेद उपबंद करता है कि भारत के राजजचित या उसके किसी भाग के निबासी नागरेकों के किसी अनुभाग को अपनी बिसेश भासा, लिपी या संस्किती को बरायर रखने का अधिकार होगा अनुचेद 29 के तहट पिदान किये अधिकार, अलसंकियक तथा बहु संकियक दोनों को पराफ थें हाला कि सरवोच नेयलाय ने कहाए कि इस लेक का दायरा केबल अलसंकों को अलसंकियकों तक ही सीमित नहीं है क्योंकि अनुचेद में नांगरेकों के वरक सब्दिके उपयोग में अलसंक्यकों के साथ साथ बहु संक्यक भी सामिल है सरवोच नियालयनी की सुप्रेंग कोट की बात हो रही है और सम्मिधान की अनुचेद 124 को आप लोग पढ़ेंगे न तो सुप्रेंग कोट की स्थापना की बात की गई है 28 जनवरी 1950 में इसकी स्थापना हुई थी और इसमें जो नियादीश रहते हैं उनकी सिवानिवित्ती की उमर 65 साल लखी गई है फिर आप देखेंगे कि अनुचेद 30 ये क्या कहता है और नागरिकों को किसी भी बर्ग जैसा कि अनुचेद 29 के तहट तक बिस्तारित नहीं किया जा सकता है और अनुचेद आप देखेंगे 50 ये क्या गयता है 50 B 350 B मूल उपसे भारत की सम्मिधान में भासाई अलसेक्यकों के लिए बिसेश अधिकारों के सम्मद में कोई प्रावधान नहीं किया गया था और एसे साथवी सम्मिधानी संसोदन अधिनियां 1956 द्वारा सम्मिधान में अनुचे 350 B के रूम में जूडा गया ये भारत की राश्पती द्वारा नियुकते भासाई अलसेक्यकों के लिए निकलेगा ठीक है किसी और आई के बारे में बात करनी है किसी और टॉपिक के बारे में बात करनी है तो आप लोग उसका नाम नीचे बता सकते हैं और वाकिया आप लोग पढ़ते रहिए और मेहनत करते रहिए आप लोग